Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 10.1 से क्वेश्चन नंबर 1 करेंगे। Draw a line से A B, take a point C outside it. जैसे जैसे क्वेश्चन कहता है हम उसी तरह से स्टेप बाय स्टेप करते हैं। ड्रॉ अ लाइन से ए बी, एक ए बी लाइन बनानी है आपको, कितनी बनानी है ये गिवन नहीं है तो कितनी भी बना लीजिए। तो मैंने यहाँ पे एक लाइन ए बी बना ली, इसका नाम रख देते हैं ए बी। आगे कहता है take a point C outside it, एक पॉइंट सी लीजिए जो कि इसके बाहर हो। तो मैं यहां पे एक पॉइंट ले लेता हूं सी, ये लाइन के बाहर है। थ्रो सी, सी से draw a line parallel to A B, इस सी से आपको एक लाइन बनानी है जो ए बी के पैरेलल हो, using ruler and compass only, और रूलर का और कंपास का ही आपको यूज करना है। तो जब किसी लाइन के बाहर की तरफ आपको कोई पॉइंट दे रखा हो तो उससे पैरेलल लाइन बनाने का जो तरीका होता है वो ये होता है कि सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि प्रॉपर्टी जो होती है पैरेलल लाइन की वो क्या होती है। जब कोई दो लाइंस होती हैं और इन्हें कोई ट्रांसवर्सल काटती है तो इसके जो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होते हैं ना वो बराबर होते हैं। यानी अगर किन्हीं दो लाइन के ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स को हम बराबर कर दें तो वो दो लाइंस फिर पैरेलल होती हैं। वही काम हम यहाँ पे करेंगे। अभी तक क्या हो चुका है कि एक लाइन है और यहाँ पे कोई पॉइंट सी है। अब हम इस सी पॉइंट को इस ए बी लाइन से ज्वाइन करेंगे कहीं पे। Let suppose मैंने इसे यहाँ ज्वाइन कर दिया और इस पॉइंट का नाम मैं यहाँ पे अपनी तरफ से डी रख देता हूँ। अभी ये इतना काम हो गया है। अभी यहाँ पे मुझे लाइन बनानी है पैरेलल लाइन, तो लाइन ऐसे बनेगी। तो ये वाला जो एंगल है और इसके यहाँ वाला जो एंगल है ये हो गए ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। यानी मुझे यहाँ पे एक एंगल बनाना है और फिर सी पॉइंट पे यहाँ इस तरफ एक एंगल बनाना है और ये दोनों बराबर होने चाहिए। तो ये बराबर होने का तरीका ऐसे होगा, हमें दो एंगल बराबर बनाने हैं तो डी पॉइंट के ऊपर रख के कंपास लेंगे, पहले एक आर्क लगाएंगे, कितना भी ले लेना, बहुत ज़्यादा नहीं बहुत कम भी नहीं। डी पॉइंट पे रख के ये इस तरह से एक आर्क लगाएंगे। अब इसका मेजर हिलने नहीं देना है, जितना मेजर ये लिया है उतना ही मेजर से सी के ऊपर रख के और इस सी डी लाइन पे रख के और ऐसे एक आर्क लगानी है ऊपर की तरफ। ये हो गया। इसके बाद ये जो एंगल है, ये जो आर्क यहाँ बनाई है डी पॉइंट के ऊपर, इसकी लेंथ को, स्ट्रेट लेंथ को हम कंपास के ऊपर ले लेंगे। स्ट्रेट से मेरा मतलब ये है कि इस आर्क ने यहाँ पे और यहाँ पे इन दो पॉइंट्स के ऊपर इंटरसेक्ट किया है, तो यहाँ नीडल रखेंगे और यहाँ पेंसिल की चोंच रखेंगे, तो ये इसकी जो लेंथ है, स्ट्रेट जो लेंथ है इसकी, ये नप जाएगी। ये हो गया। अब जितना ये मेजरमेंट आया है इतना ही यहाँ पे ये जो ऊपर आर्क बनाई है और जो इस लाइन को यहाँ इंटरसेक्ट कर रहा है ये पॉइंट यहाँ पे रख के और इस आर्क को हम ऐसे काट देंगे, तो ये जो पॉइंट आएगा इससे होते हुए और सी से होते हुए जो लाइन बनेगी वो पैरेलल लाइन होगी, क्योंकि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर हो जाएंगे और ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं। तो अब इस पॉइंट से और सी से होते हुए मुझे एक लाइन बना देनी है। एक्यूरेसी का और इसमें सफाई का आप ध्यान रखेंगे। लाइन ऐसी हो जो इन दोनों पॉइंट से एग्जैक्टली गुजर के जाए, ऐसे। ये आप इस तरह से लाइन बना देंगे। तो ये वाला ये वाला ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, ये मैंने बराबर कर दिए हैं। तो अब ये लाइन और ये लाइन आपस में पैरेलल होंगी। कोई नाम रख देते हैं इस लाइन का, ए बी सी डी मैंने ले लिए, लेट सपोज इसका नाम हम ई एफ रख देते हैं और फिर यहां पे लिख भी देंगे कि E F is parallel to A B. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।